नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही आसान तरीके से पपीते को छीलने की ट्रिक शेयर करने वाली हूँ। बहुत लोग पपीते को छीलते वक्त इसके छिलके के साथ काफ़ी सारा फ्लेश भी निकाल देते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि पपीते को कैसे छीले कि सिर्फ इसका छिलका ही अलग हो। तो चलिए देख लेते हैं पपीते को छीलना कैसे है। इसके लिए सबसे पहले हम पपीते को धोकर साफ कर लेंगे। मैंने एक पका हुआ पपीता ले लिया है। इसे धो लेने के बाद मैंने एक बार पोंछ लिया था। आप चाहें तो इसे बिना पोंछे भी यूज़ कर सकती हैं, लेकिन पोंछ लेने से क्या होगा कि छीलते वक्त ये स्लिप नहीं करेगा। अब हम पपीते को छीलना शुरू करेंगे। इसके लिए मैंने पीलर ले लिया है। पीलर से हम इसे अच्छे से छील लेंगे। एक तरफ से इसे मैंने छील लिया है, अब दूसरी तरफ से भी इसे हम छील लेंगे। पपीते को छील लेने के बाद आप देख सकती हैं सिर्फ छिलका ही अलग हुआ है। अब इसे एक और बार हम धो लेंगे और एक प्लेट के ऊपर रख देंगे। पपीते को प्लेट में रख देने के बाद जो छिलका हमने अलग करके रखा था इसे हटा देना है। सारे छिलके को हटा देने के बाद अब हम इसे काटना शुरू करेंगे। पपीते को काटने के लिए सबसे पहले मैंने इसके सिर के भाग और निचले भाग को अलग कर दिया है। इससे क्या होगा कि बहुत बार पपीता थोड़ा सा कड़वा होता है। सिर के भाग और निचले भाग को अगर आप काट कर अलग कर देंगी तो ये कड़वापन नहीं रहेगा। इसे इस तरीके से बीच से काट ले। पपीते को काट लेने के बाद अब हम इसके बीज को अलग कर देंगे। इस पपीते में ज़्यादा बीज नहीं है। बीज हटा लेने के बाद अब हम इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेंगे। पपीते को काट लेने के बाद अब जो आपको ये सफ़ेद वाला भाग दिख रहा है इसे अलग कर लेना है। एक चम्मच की मदद से इसे अच्छे से साफ कर ले। इसे हटाना ना भूलें क्योंकि इसका टेस्ट अच्छा नहीं होता है और इसे खाया भी नहीं जाता। सफ़ेद वाले भाग को हटा लेने के बाद अब हम इसे काट लेंगे। मैंने कुछ पपीतों के टुकड़े को लंबा लंबा काटा है और कुछ को छोटे छोटे डाइस में। आप अपने पसंद से किसी भी तरीके से इसे काट सकती हैं। पपीते को काट लेने के बाद अब हम इसे सर्व करेंगे। एक प्लेट में मैंने पपीते के टुकड़ों को डाल दिया है। इस पपीते के ऊपर आप लाल मिर्च पाउडर और काला नमक डालकर खा सकती हैं। बहुत ही आसान तरीके से पपीते को छीलने का ट्रिक आपको कैसा लगा या आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। ऐसे ही और इजी और सिंपल रेसिपीज और साथ ही फल और सब्जियों को काटने का तरीका आप देखना चाहती हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं। ऐसे ही इजी टू मेक और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकती हैं, तो फॉलो ज़रूर करें। Thank you, thanks for watching.